हाई फ्रेंटोणिंग मैं बिनौत कुमार सहाबत आप सबको मेरे चनल चुक्यू दर्शन में स्वाहगत करता हूं आज एक नया जगा में जाएंगे मेरे साथ बने रही है सुंदर दर्श्य होगा सुंदर दर्शन होगा सुंदर जगा होगा आज आज हम जा रहे हैं पटीयाला घुमने की लिए, पटीयाला का परिक्रुमा के सत्राइभ खाफ गुरु द्वारा साहर अभी हम इंदर परिक्रुमा करते हुए, आभी हम जाएंगे शिदा गुरु द्वारसाहिप। आभी हम देखो राइट साइड मेरा पोस्ट ओपिस और लेप्ट साइड में महान कॉंटिनेंटर का भी हम भी यहां लंच करते थे चड़ो आभी फावरा चोक होते हुए स्टेशन से आगे बढ़ते हुए बस अड़की फाई ओवर की उपर से शू चलते हुए चलेंगे देखिए यहां से खास चीज है यहां के बस सर्विस बहुत अच्छी बस सर्विस है और हर जगा के लिए जितने ट्रेन नहीं है उसकी चार गुना बस है हर जगा के लिए बस आपको कोने कोने के लिए यहां से बसे मिल जाएका लॉक्जरी बस डिलेक्स बस ऐसी कोचस वर्लबो बसस हर किसम की बसस यहां से मिलेगे बहुत अच्छा यहां की बस स्टेंड बस स्टेंड क्या एक माना हुआ बस स्टेंड है यह पूरा पंजाब की अच्छा बस स्टें से थोड़ा सा राइट होती हुए टर्न करेंगे करते ही सामने हमारे को दुख निवारन शाहिब गुरुद्वारा मिल जाएगी यह खंडा चोक देखिए कितने संदर चोक है हम देखो यह यहां देखो इंट्रीगेट है यहां से अंडर पार्किंग है पार्क करते हुए हाँ राइडा हाँ अभी हम गुद्व्र केंदे दु आ गे हैं सबसे पहले जाएंगे इनकी सरवर में सरवर में जाकर को ठोड़ा सा प्य रहत धोंगे इनकी सरवर में स्नान करना बहुत माननिया हैं एक कुण्य की काम हैं और उनके एक बर्दान भी है गुरुत एक बाहदुर साहब जी का एक बर्दान भी जो भी वेक्ति इनकी सर्वर में स्नान करके माखा टेकता है उसकी सारे कश्ट सारे दुख निवारन हो जाता है दूर हो जाता है नस्ट हो जाता है यह एक मान्य था है इनका हमेरे साथ बने रही है अभी ह पानी चिटा बॉर अपर डाल दिये पेराथ धोलिए अभी चलेंगे अभी ग्रंत शाहिब का दर्शन करने के लिए देखिए कितने सुन्दर द्रश्य है मन मुख्द करने वाला उनका दरबार लगा हुआ है बहुत शारे सवधालों बहुत दूर-दूर से आते हैं यांकी इनकी बेट के घंटा-घंटा बेट करके भगवान की बानी सुनके जाते हैं उनकी गुरुमानी ही उनके लिए मूल मंत्र है उनका उपदैस है उनकी गुरु है उनकी सब कुछ है क्योंकि इनकी दस गुरु हुए थे सिख सदारों की गुरु नानक देव से सुरू हो करके गुरु कविंसी जी तक है गुरु कबिन सिंग जी ने एक गुरु पुरमपरा को समाप्त करके ग्रम्त छाहिब को ही एक मत्टर गुरु मान लिये थे तब से अब तक इनके ग्रम्त छाहिब ही गुरु हैं उपदेश बानी हैं उनका सब कुछ यही है इस आदे से उफदे से विश्वा से सनेहे प्रेमे जो भी है सब कुछ यही घ्रमत साहब ही है अभी हमारा दर्सन हो गया है अभी हम दर्वार से बाहर आ रहे हैं अभी दिरेदर करके उनकी मीजियम में चलेंगे देखेंगे कितने मीजियम में कितने सुन्दर दर्शे यह सारे उनकी गुरुओं की और उनकी समय का जो भी है इसके अंदर सब कुछ बंदन है आप मैं घुमा हुआ आप देख करेए मेरे साथ गुरु तेक बाहदुर शाहद जी ने अपनी हास से अपनी कमल हस्त से एक पते नामा जारी किये थे जो इसी सरवर में जो भी स्रधालू शद्धा सच्छा मन से स्नान करकी मेरी बाणी को दर्सन करेगा इस गुरुद्वार की परिक्रमा करेगा उसकी सारे कस्ट नस्ट हो जाएंगे हमारा दर्शन हो गया पते नमा का भी यह दर्शन हो गया परिक्रमा हो गया सरवर में स्नान हो गया हम बाहर आगे हैं अभी लंगर की ओर चलते हैं आपको मैं लंगर की वारे में थोड़ा सा बता हूँगा यहां 24 गंटा लंगर चलता है कोई भी स्तधालुक कभी वी किसी वक्त भी आता है तो कई भूका नहीं जाएगा आएए मेरे साथ लंगरी के अंदर चलते हैं आज की प्रसाद का भी थोड़ा सा अनन्द लेते हैं बाय गुरुजी का खलसा बाय गुरुजी का पते हैं आप ब लेकर करके बढ़िए यहां एक चीज़ खास देखने वाले हैं चाहिए कितने बड़ा आदमी हो चाहिए कितने चोटा आदमी कोई नीच भाव कोई उपर नीचे बड़ा चोटा कोई भैद नहीं यहां पर सारे नीचे बैटेंगे एक लाएन में सब सब्दालू आपनी करेंगे यह वीडियो मेरा कैसे लगा अच्छा लगा लाइक करिए दोस्तों को सेर करिए और जो नया सब्सक्राइबर मेरे साथ जुड़े हुआ है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए तक यह आने वाले साले नौटिफिकेस नार्ट पास टाइम टो टाइम पहुंशते रहे बा बाइगुरु जुकुपते ही सच्छिया का